ये कारिक्रम संपूर्ण लॉक्डाउन की स्थिती में सोशल डिस्टिंसिंग को पूरी तरह बरत्ते हुए बनाये गया है। इसलिए संभव है कहीं कहीं इसकी गुणवत्ता हमारे या कांख्शाओं के अनुरूप ना हो। नमश्कार आज हमारा देश भारत एक अभूद पूरो लॉंगडाउन जरुजा रखा है। मगर ये कैद तो एक स्वरचित कैद है जो हमने एक माहमारी के खिलाव खुद बनाई है। असल बात यह है कि अधी पुछ दिन पहले ही 14 अपरेल को हमारा राश्ट्रिय स्वरस्ता देबस था। यानि उस रहनुमा को याद करने प्रणाम करने का दिन जिनके बनाए सम्मिधान के सहारे 26 जनरी 1950 से हम अपने स्वयम सिध्ध स्वरचित सम्मिधान के साथ अपने सपनों की राह पर निकल पड़े थे। आज भारत की सम्मिधान सभा की प्रारूपन समयति के अध्यक्ष डॉक्टर अम्बेदकर जी को प्रणाम करते हुए हम याद करना चाहेंगे उनके और सम्मिधान सभा के 300 दूसरे सदसों के बनाए उस अनोके दस्तावेज को जो विश्व साहिति का सबसे विरस्मेकारी विलक्षन और विविट की सम्मिधान था और है हमारे अनोके सम्मिधान ने भारत जैसे वेविद्व पूर्ण देश में जो सम्मरस्ता काइम की है तुनिया भर में वो अध्विती है इसलिए बाबा साहब के जन्म दिन को हम राश्ट्रिय सम्मरस्ता दिवस के रूप में मनाते हैं मुझे खुशी है कि संगीत नाटक अकादमी ने डॉक्टर अमेदकर जी की जेहनती के अवसर पर प्राश्ट्रिय सम्मरस्ता दिवस के अवसर पर मुझे आप से जुनने का ये मौका दिया है मैं न कोई इतिहासकार हूँ ना सम्मिधान का कोई विद्वान मैं तो कथावाचक हूँ जो कहानिया सुनाता हूँ I'm a story teller जो नाटक और फिल्म के माध्यम से अब तक कुछ कहानिया ले आता हूँ मेरा सभाग्य था कि कुछ वर्ष पहले मुझे राज्य सभाद टेलिविजिन के लिए आदर निया शाम बेनेगल द्वारां देशित सीरियल सम्मिधान की स्क्रिप्ट लिखने का उसर मिला था उसका में मेरे साथ थी सुश्री शमा जैदी उसी पूरी प्रक्रिया में उसी पूरी अध्यन के दोरान जो कुछ भी मैंने सीखा उसी को आज मैं आप तक लाने की कोशिश कर रहा हूँ तो आईए शुरू करते हैं बारत के विश्मेकारी विरक्षण दिवे की सम्मिधान की काल एक सम्मिधान ही एक देश की पह demands होता है एक आईन ही एक देश का मुल्क का आईना होता है जिसमें हम अपनी आशाओं, आकाग्षाओं पेक्षाओं का पतीख देख सकते हैं ऐसे में हमारे देश का संद्धान मनाना दो और भी मुश्किल था क्योंकि जितने धर्म जितनी जातियां प्रजातियां जितनी भाषण जितने विचार विवहार हमारे देश में हैं उतने आम तोर से आम देशों में नहीं हुआ करते हैं कितनी चीज़ें तैय करनी थी हमारे समिधान सभागो, निया देश कौन सी आर्थिक विवस्था अपनाएगा और कौन सा राजनेतिक रास्ता, हमारे सामाजी मुले और पद्रे क्या होंगे और हमारी राज भाषा कौन सी होगी, हमारी नई निया पालिका क्या होगी और कारे पालिका कैसी, हमारी विद्धान पालिकाएं कैसी होंगी और राज और केंदर के संबन्धों का क्या स्वरूप होगा, आदी आदी इत्यादी, पिर भी लगभग तीन सो सदस्यों के हमारी समिधान सभाने, तक्रीबन तीन साल लगाकर, तीन सो पंचानवे अनुच्छेतों और आठ शेडूल्स वाला समिधान बना ही डाला, बहुत से लोगों ने प्रारोपल समिधी या ड्राफ्टिक कमिटी का और खास करके, बाबा सहब डॉक्टर भी बराउम बितकर जी का, बहुत मजाग बुड़ायागी, इतना समय होने के उलग रहा है, बारत का समिधान बन एक ऐसा आधर समिधान जो आज सतर साल बीटने के बाद भी अच्छी तरह देश को दिशाद देता जा रहा है, इस पूरे काम में सबसे ज़्यादा शेय जाता है, बाबा सहब डॉक्टर भी डिटकर को, किन्तों वो स्वयम सदा तमाम दूसरों को अपने उद्यम का शेय द अमिया यंगर, डॉक्टर केम मुन्शी, माननिये सेद सेदुल्ला, माननिये बी-ल मित्र और श्री डी-पी खैतान, दो साल, ग्यारा महिने और सत्रा दिनों की अनठक मेहनत के बाद, पच्छिस नवंबर उनीस सो नजास को समिधान समा के अन्तिम सत्र में अपना आखरी भ सर बेनिगर नर्सिंग राओं को समिधान बनाने का पासर श्रे दिया, और विशेश धनिवाद दिया चीफ ट्राक्समें श्री एसन मुखर्ची का, डॉक्टर मेत कर चानते थे और मानते थे कि एक लोकतंतर में बेश के बारे में सोचने और इसे चलाने का काम किसी एक नेत का नहीं, बलकि बहुतों की सोच, सूच, समझ, सहीयोग से ही सभव होता है। अमर 1946 के दिन जब हमारी सम्मिधान सभा पहली बार बैठी, तो कॉंसिटुएंट असम्बली के कुछ सदस्य दिल्ली की भंगी कॉलनी में महादमा गांधी से मिलने और उनका आशिरवाद लेने पहुचे। बहुत बल्बात लिखी थी। बापुने लिखा था। सभवधान सभा में कोई भी काम करते समय तुम उस व्यक्ति का चेहरा याद करना। जिसे तुमने देखा हो। तब सोचना कि क्या तुम्हरा ये जिए कदम उसकी परस्थिती में उसकी स्थिती में कोई परिवटन लाएगा। क्या मेरे समिधान के इस कदम से उसे सुराज मिलेगा और तब देखना कि तुमारी सारी शंकाएं छूमंतर हो जाएंगी। दॉक्टर अम्मेद कर ने जो स्वयम समाज के एक शोशित फिलित वर्क से आये थे हमेशा इस बात का ध्यान रखा जो हमारे पापूं चाहते थे। सबको साथ लेकर चलने वाला भारत का समिधान कई मामलों में विश्व के सारे समिधानों से बहुत आगे था अलग था। संसार में पहली बार किसी समिधान ने सारे जहां जाती, धर्म, वर्ग, लिंग, रंग, शिक्षा, पैसा, जाइदात का वेद किये बिना सारे नागरिकों को वोट का धिकार दिया था। तब तक कहीं अशिक्षितों का वोट का अधिकार नहीं था, तो कहीं बिना जायदात वालों को, और बहुत से देशों में वोट का अधिकार सिर्फ एक धर्म विशेश, जाती विशेश या रंग विशेश के लोगों को ही था, और सब को वोट का अधिकार देने वाला भारत क संविधान संसार का पहला संविधान था बहुत से लोग ने इस बात को लेकर कि आपती भी उठाई कि भारत एक अशिक्षित देश है जहां बहुत से गरीब लोग रहते हैं क्या वोट का ठीक इस्तिमाल कर पाएंगे पर सदिन में मौजूद भी दुजनों ने और डॉक्टर सारे वयस्कों को वोट का पराबर का अधिकार देना ही होगा तभी पूरा हो पाएगा एक सच्चे जनतंदर का सबना सबके विश्वास की बात करें तो हमारी सविधान सभाब बनने के एक महिने के अंदर ही सबसे पहली बनी समितियों में सथी अलप संख्यों के अधिकारों की आइनाटी राइट्स कमेटी समिति की शुरुआत करते हुए यूपी यानि यूनाइटड प्राविंस के फ्राइट मिनस्टर संयुक्त प्रांथ के बिधान मंत्री पंडित को मिद बलत पंत जी ने बहुत पते की बात की उन्होंने कहा अलप संख्यों को विशेश अधिकार तो हमें देने ही चाहिएं किन्तु साथ ही यह भी याद रखना होगा कि इन अधिकारों की गारंटी कि विल सरकार नहीं किन्तु बड़े बहुत संख्यक समाज को भी लेनी होगी जिसके बीच में चोटा अलप संख्यक स समाज रहता है इसलिए दोनों में भाईचारा एकता सामन जिस से बनाए रखना भी दोनों की सांची से मैदारी होगी हमारी सम्मिधान सभा में समरस्ता की नीव उसी दिन पूंग रही थी जिसके सबसे बढ़े हामी थे डॉक्टर अम्बेंकर सबको साथ लेकर चलने और आगे बढ़ने की मन्शा से ही अलकुस संख्यकों के अधिकारों के साथ साथ जनजातियों और अनुसूचित जातिके नागरिकों को अरक्षन के विशेशादे कार भी दिये गए हमरे सम्मिधान पे जिस टाम में डॉक्टर अम्बेंकर सबसे बाक् साहब ने सविधान सभा के सामने अपना प्याक पद्र पड़ दिया तब सवदार पटेल को उनके घर जाकर उन्हें मना कर वापस लाना पड़ा और दोबारा पूरे जोश्यक्रोड से सम्मिधान बनाने के काम में लग गये थे रॉक्षर बेंकर पर जानकर आश्चर ही होत पिशाध हीकार को लेने से मना कर दिया क्योंकि नए भारत की नए नएकाएं किसी के पीछे नहीं सबके साथ साथ कंठा मिलाकर आगे बढ़ना चाहती थी इश्वर गौड अल्ला भारत का समिधान मनते समय विश्व के हर समिधान में किसी न किसी गौड इश्वर अल्ला का नाम ज़रूर आता था के वर सामेवादी सोवेट यूनियन के समिधान को छोड़ कर इन सारे देशों के मुकावले हमारा भारत कहीं अधिक इश्वर निश्वर निश्वर देश था जहां सभी धर्मों सब्रदाइवं मतों कवीले के लोग अपने अपने इश्वर भगवान गौड अल्ला देवी देवताओं मानताओं को मानते थे और अनिश्वर वादी लोग भी रहते थे ऐसे विविद देश के समिधान ने जहां सब को अपने अपने मतों विश्वास और रीती रिवाजों के अनुसार अपनी गुजा पत्यतियों को अपनाने की पूरी खुली स्वतंतरता दी वहीं हमारे पूरे समिधान में कहीं इश्वर का नाम नहीं आता जब कुछ लोगों ने विशेशकर श्री हवी कामत ने भगवान का नाम समिधान की उद्देशिका में डालने का अगरह किया तो सारी सभा ने उनके इस संचोधन प्रस्ताओं को वोट से निरस्त कर दिया समिधान में आते समय दॉक्टर रमेट कर दो और सारी समिधान सभा के सामने एक बावज़ड़ प्रशिंग था भाषाओं का जिस देश में तमिल और संस्क्रिट जैसी पुरातन क्लासिकल भाषाएं हो और सबसे नई पर सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली हिंडी और हिंदुस्तानी वहां चुनाओ चुनाओ चुनाओती पूर्ट तो होना ही था फिर देश के हर प्रांत हिस्से प्रभाग में बोले जाने वाली लगबग साथ सो असी बोलियां जवानाए भाषाओं में से चुनाओ पुश्किन तो होता ही और सब की बात सुनी गई और सभी क्षेत्रों प्रांतों अलागों का ध्यान रखते हुए अन्त में पूरे भारत में सबसे ज़्यादा बोली समझे जाने वाली हिंदी को अंग्रेजी के साथ लिंक लैंग्विज या राजभाषा का दरजा दिया गया और एट शडियूल के आते ना आते देश की बाइस भाषाओं को राष्ट भाषा का दरजा दिया गया आज भारत संसार का अकेला ऐसा देश है जहांकि दो चार पाँच नहीं बाइस भाषाओं हमारे करंसी नोट्स पर चपी होती है भारत का संसार के अधिक्तर संसार के अधिकारों की बात करते हैं हमारा सम्विधान नागरिकों के करतवियों की बात भी करता है करतवियों को सम्विधान का हिस्सा बनाने की बात सबसे पहले की थी समाजवादी चिंतक लेकट गुजरादीना टककार अर्थशास्त्री प्रफसर श्री केटी शाह ने और इस तरह कुछ समय बाद हर भारतिय नागरिक के 11 कर्तब हमारे सम्मिधान का हिस्सा बन दे है इन कर्तब्यों में सम्मिधान और उसके चिन्हों सस्थाउटा सम्मान देश की अक्षनता अकुंडदा की रक्षा समी धर्मों खेत्रों के प्रतिभाईचारा पर्यावरानों नदियों जीनों जंगलों का संद्रक्षन संवर्धन वैग्यानिक मनोवर्ति को बढ़ाना और ब अबास साथ की सदारत में काम करते हुए ट्राफ्टिंग कमिटी ने एक और अनोखा काम किया जहां संसार के जादातर सम्मिधानों में नाग्रिकों के अधिकारों की बात की जाती है वहीं हमारे सम्मिधान में ऐसी बातें भी आईं जो भले आज हमने नाग्रिकों को उनकी अधिकारों के रूप में ना दी हूँ पर फिर भी इसमें वो रास्ता बताये गया था वो मन्जिल दिखाई गई थी जहां हमारे देश को आगे जाना था ये दिशान रिदेश कहलाए डारेक्टिव प्रिंसिपल्स इसी तरह हमारे सम्मिधान में दर्ज है एक उदेशिका यानी प्रियम्मो सम्मिधान के शुरुआत में ही सबसे पहने आने आने वाली इस उदेशिका को सब सेंत में सारा समिधान लिक्ष हुआ जाने के बाद डॉक्टर अम्बेतकर ने स्वेम लिखा था और सदन में प्रस्तुत किया था आज ये उद्देशी का पूरे देश के लिए एक प्रार्थना के समान स्थांग अगती है जिसे हम सब देश और समिधान के प्रती अपनी आस्था को प्रधाल करने के लिए वी दे पीपल जब तब तोहरा पे रहते हैं समिधान का हिस्सा रहे हैं ये प्रशन कुछा जाना लाजमी है खास करके तब जब आज की ये प्रस्तुति लेकर आ रहा है संगी नाटक पकाड़ी परिवाद जियां समिधान सबा के पहले अज्यक्ष डॉक्टर राजमी प्रसाथ के चुनाओं के बाद सबा कि सारे सदसे एक एक करके राजमी प्रसाथ जी कर धन्यवाद के आपर करने के लिए ख़ड़े हो रहे थे तदी किसी ने कोकल कंठा श्रीमती सरुधी नाड़ी जिसे कहा कि वो कविता में ही अपनी बाद सदन के पडल पर रखें और श्रीमती सरुधी नाड़ी ने लोगों को लिराश नहीं किया और डॉक्टर राजन्स बसाथ की तारीफ में जो पंक्तियां कहीं हो कुछ यहों थी और सारा समिधान बन जाने के बाद उसे चापने से पहले खुशकत खातिब या केलिग्राफर श्री प्रेंग भिहारी नाराएन राइजादा साहम ने पॉइंट त्री की खलम से सारा समिधान अपने हाथ से लिखा था और उससे भी बहुकर पुरे समिधान को चित्रत किया था शांती निकेतन कलाभवन के कलाकारों के टीम ने जिसके अगवा थे आचारे नंदलाल बोस जी ने मोहंजोदारों वैदिक गाल गुप्त मौरे राजवनशो अजनता बाग राजस्थानी और मुगल शैली का प्रेव करते हुए भारत के चारजार साल की कला परंपरा को समिधान में फिरो दिया था और वहीं आच्वे सर्थ में महात्मा गानी का चित्र आधनी कला का नमूना था संगीत की बाग करें तो 15 अगस्त 1947 को जब भारत आज़ाद हुआ तो उस विशिश सत्र में एक नहीं दो नहीं तीन तीन गीत गाये गए थे वन्ले मातरम सारे जहां से अच्छा हैं दोस्ता हमारा और वो गीत जो जब जी हम सुनते हैं तो हर भारत वासी का सीना चोला हो जाता है यानि हमारा अनुखा अनुठा प्यारा राष्टगान चनगावन अधनायक करें संविधान चाहे कितना ही अच्छा हो यदि उसे लागू करने वाले लोग अच्छे नहीं हुए तो संविधान निश्य ही बुरा साबित होगा और यदि संविधान कितना भी बुरा क्यों नहों यदि उसे लागू करने वाले लोग अच्छे हुए तो वो संविधान अच् पर हर दो राहे पर बाबा साहब अंबेतकर मौचूद थे हर रोड़े को हटाने में वो सबसे आगे थे पर शायद उस आखरी दिन जब पूरा सम्धान बन चुका था तो सम्धान सभा के सामने डॉक्टर अंबेतकर ने जो बात रखी थी वो हम सब के लिए और हमारे सम्धान की रक्षा के लिए बोले गए सबसे महतुपूर्ण शब्द थे डॉक्टर अंबेतकर ने चेतामी देते वे कहा था 26 जन्वरी 1950 के दिन से हम एक विरोधा भास के जीवन में प्रवेश करने जा रहे हैं उस दिन से राजनेतिक पटल पर हम एक व्यक्ति एक वोट एक वोट एक मूल के सिध्धान्त को अपना लेंगे पर हमारे सामाजिक और आर्थिक पटल पर शायद इस विवहार तक पहुँचने में भी हमें बहुत समय लगेगा कब तक हम ये विडंबना का जीवन जीएंगे अगर हमने जल्दी ही इस विशमलवा को इस विडंबना को इस असंगति को इस वरोधाभास को दूर नहीं किया तो तबे पिछले लोग हमारे उस पूरे राजनेतिक धाँचे को द्वस्त कर देंगे चौएद साम आज एक समरस्ता के मातों को इतने पुर्जोर ढंग से केबल वही हमारे सामें रख सकते थे आईए आज उस महान शक्स को उस अद्वदी विद्वान को उस अनतक समाज सुधारक को और समता और समरस्ता के उस मसीछा को उनके जन्दिन पर हम प्रणाम करें और प्रण करें कि अपने जीवन में भी हम उसी समरस्ता को लाने का पूरा प्रयास करेंगे जिसके लिए डॉक्टर अम्बेद कर जैसे विट्टी ने अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया अपना जन्याम करें